ओके, तो हमारे पास सवाल आया है buy and forget mutual fund के बारे में। कोई Mutual Fund बता दो, एक Large Cap कैटेगरी से, एक मिड कैप कैटेगरी से, एक Small Cap कैटेगरी से, इंडेक्स फंड के अलावा, क्योंकि ये तो सबको पता है कि इंडेक्स फंड के अंदर हम बाय एंड फॉरगेट कर ही कर सकते हैं क्योंकि वो इंडेक्स को कॉपी करता है। क्या किसी एक्टिवली मैनेज्ड के अंदर में हम बाय एंड फॉरगेट कर सकते हैं और कर सकते हैं तो तीनों कैटेगरी में से एक एक बेहतर बता दो, ये सवाल आया है। आपका भी ये सवाल है, वीडियो पूरा देखो और क्यों मैं वो बोलूँगा उसके पीछे का लॉजिक समझने की कोशिश करना। सबसे पहला जो यहाँ पे सिचुएशन आता है buy and forget. Buy and forget कब करते हैं आप? पाँच साल, आठ साल, दस साल के लिए तो नहीं करते हैं। बाय एंड फॉरगेट तभी आता है जब बीस साल, पच्चीस साल की बात आती है, तभी मिनिमम पंद्रह साल से ऊपर का टाइमिंग तो रहता ही है बाय एंड फॉरगेट वाली चीज़ में। नहीं, पाँच छः साल के लिए कोई बाय एंड फॉरगेट नहीं करता है। दूसरी चीज़, जब इतना लंबा टाइम पीरियड है तो Small Cap फंड इस टाइम पीरियड में ज़्यादा अच्छे रिटर्न दे सकते हैं mid cap and large cap से। प्लस एक तो ये रीजन है, प्लस अगर कोई Small Cap फंड के अंदर आप इन्वेस्ट करते हो और किसी Large Cap फंड के अंदर इन्वेस्ट करते हो तो 15 इयर्स टाइम पीरियड की अगर आप बात करते हो तो अगर Large Cap अंडर परफॉर्म करता है, ठीक है, Large Cap अगर अंडर परफॉर्म करता है तो वो हो सकता है आठ नौ परसेंट का भी एवरेज रिटर्न दे उतने लंबे टाइम में, मात्र आठ नौ percent. Small cap under perform करेगा तो भी तेरह चौदह पंद्रह तक भी रिटर्न दे देगा। मतलब फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा चांसेस रहेंगे सिक्सटी सेवेंटी परसेंट के पास कि वो अच्छा रिटर्न देगा, and twenty to thirty percent chance ऐसी रहेगी कि वो पंद्रह परसेंट से नीचे रिटर्न देगा Small Cap में अगर Investment की जाए। और यही परसेंटेज पूरा उलट जाता है Large Cap में। अगर Large Cap के अंदर इन्वेस्ट करके छोड़ दिया जाए तो टेन फिफ्टीन परसेंट चांस होगी कि वो अच्छा रिटर्न देगा, नहीं तो नाइन्टी परसेंट चांस होगी कि वो बुरा रिटर्न ही देगा। और ये जो मैं परसेंटेज यूज़ कर रहा हूँ ये सही में यही परसेंटेज है और मैंने कई बार अपनी वीडियो में डेटा दिखाया है कि यही हाल है Large Cap का, यही हाल है मिड कैप का, यही हाल है Small Cap का। तो दो चीज़ें हैं, एक तो बाई एंड फॉरगेट कर नहीं सकते एक्टिवली मैनेज्ड में क्योंकि वो एक्टिवली मैनेज्ड है इसलिए उसको देखना पड़ेगा। और अगर चाहते ही हो कि बाई एंड फॉरगेट कर दे तो Large Cap मिड कैप को छोड़ के Small Cap के अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए, क्योंकि एक तो इसमें अच्छे रिटर्न्स बनने के भी चांसेस हैं एंड दूसरा अगर खराब भी परफॉर्म करेगी फंड तो भी Large Cap के एवरेज जो परफॉर्मिंग फंड होगी उससे बेहतर परफॉर्मेंस इसका होगा। खराब हालात में भी तेरह से पंद्रह परसेंट के बीच रिटर्न दे देगी और अच्छे हालात में तो आप देख ही रहे हो कि कितना रिटर्न दे रही है, सत्रह अठारह बीस पच्चीस तक रिटर्न दे रही है, तो उतना हम नहीं सोच रहे, खराब हालात में भी पंद्रह परसेंट तक रिटर्न निकाल के दे देगी लॉन्ग टर्म में। तो ये दो रीजन है जिसके कारण अगर मुझे बाई एंड फॉरगेट करना होगा इंडेक्स फंड के अलावा तो मैं Small Cap फंड ही चूज करूंगा, जस्ट बिकॉज कि वहां पे प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है अच्छे रिटर्न्स मिलने की mid cap and large cap के मुकाबले में। भूल जाए तो भी, लॉन्ग टर्म में तो भी।